बाद सेल के सुनका इंसान वैसे थोड़ जबाती हो रहा है ELF की प्रॉडक्स के वपर सेल लगी थी और उसमें मैं काफी अर्शे से जो इनके ब्रोशेथ वाइरा देख रही थी चुंकि ये इसकी प्राइस डिउस हो गी थी तो फिर उसमें से कुछ प्रॉशे से जिनको मैं क brush कर सकता है और and it can buff it into the skin for a soft focus effect यह pressed यह loose powder के लिए जो है वो specifically designed है but it can also be used with any cream blush, bronzer, highlighter or foundation directions के सुसर में हो कहते हैं यह apply product in a circular buffing motion all over the skin for a flawless airbrushed appearance clean regularly वो कह रहे हैं यह हमारे ही shampoo से आप इसको जो है वो साफ करें और ऐसे flat रखने के बाद कहीं पर जहना उसको सुखा लें flat surface पर तो ब्रेस्स उसके काफी अच्छे हैं soft है और densely packed है काफी size भी इसका अच्छा खासा बड़ा है और यह बिलकुल भी इसके बाल जो है वो जड़ नहीं रहे हैं कोई fallout इसके बालों का नहीं है दूसरा brush जो मैंने इसके साथ लिया था वो था जी domed stipple brush इसके बारे में जी वो बिताते हैं जी इस stormed gently gently bound brush distributes product evenly by blurring product in the skin in a stippling process for a soft focus effect creates a seamless looking finish for foundation concealer and any other cream liquid powder products directions जी है वो करते हैं के इसको आप dip करें brush को product के अंदर और apply करें face पे in a dotting or stippling motion use light circular motions to blend यानि के stippling motion ऐसे होती है जी stippling motion के साथ जो है वो कहते हैं कि इसको apply करें और आप इसको soft circular motions के अंदर जो है जाना यह काफी महिंगा था sale में होने के बावजूद सो दिस वन कॉस्टेड आराउंड इधिंग 900 और 1000 और यह 40 पर संट शाय थिया 30 पर संट आफ के ओपर था यह इनका contouring brush इस ब्राश के बारे में वह लिखते हैं जी यह वाली शेपजी इसके सलसले में मैंने तकरीब हजार रूपर खर्चेंग इस चीज के बीचे क्योंकि जो कॉंटॉरिंग है उसके थूरू जो है वह वह सपोर्ड़ी जाह वह टागिटेड कॉंटॉरिंग जाह वह जादा सान हो जाती है क्योंकि वह क्याते कि जी अंधे देंसली बाग्टेर रंस्ट्रुक्चरट शेपाइड दिमेंशन अलांग जीचेक बॉन्स एंधे जोला इंधे पर्गटेड कॉंटॉरिंग जाह वह सब्सक्रवा जाह नियुक्त कर देंग जाटर विज़ ब्रॉजर प्रॉज्चर प्रॉच्ट जाह विता इंधे वीडिज्च एंधे लिए ने सब्लबॉर ब्रॉज्च वह जाह वर मियूर आग्टेर अचॉर्ष तो जी कहते हैं कि आप इसको अगर पूरा इस्तमाल करेंगे यह ब्रश जी देखने में इस तरह से हैं इस शेप में तो यह कह रहे हैं कि अगर आप इसके पूरे सर्फिस एरिया को यूज करेंगे तो वो जो है वो थोड़ा सा फुल कवरिश प्रोवाइड करेगा लेकिन जाहिए बात है कि वो थोड़ा सा बढ़ा भी हो जाएगा एरिया के हिसाफ से तो यह भी क्यारें कि आप इसको प्रॉड़क्ट जो क्रीम बेस्ट हैं यह पाउडर बेस्ट हैं सबके साथ इस्तिमाल कर सकते हैं और ज्यादा अगर आप कहते हैं कि light थोड़ा सा रखना है हाथ होला रखना है तो यह तो आप इसके जो edges उनको यूज कर सकते हैं like this edge और this edge और वो कहते हैं कि ज्यादा full coverage के लिए हैवी अप्लिकेशन के लिए आप इसको all over जो है वो इस पूरे surface area को भी यूज कर सकते हैं so यह जो है जी बृस्त अच्छेखा से soft है handle जो है वो बड़ा ठीक ठाक अलब it's a well built brush actually और fallout किसी किसम कर नहीं है और यह जो है वो बाल जो है वो अपनी शकल बरकरा रखते हैं ता प्रिसीजन मल्टी ब्लेंडर मसाजर यह वह एस टाइप शेप में जो हमारे पास ब्रॉस्त आते हैं कुछ उसकिसम का ही है इसके बारे में जो कहते हैं luxurious brush design for up to see an application this unique multi-directional curved massage brush seamlessly sweeps over the facial contours to sculpt, shape and blend in foundation यानि कि यह foundation के लिए भी यूज हो सकता है powder के लिए भी यूज हो सकता है bronzer के लिए भी यूज हो सकता है और कहते हैं जी के वो optimal amount of product यूज करता है और precise और even application जह हो ensure करता है directions to apply foundation apply a little to the back of the hand and swirl around with brush जैनी कि आपने foundation जह हाथ की back पर यहाँ पर डाली है और brush आपने उसके उपर ऐसे जह है ना वो थोड़ा सा उसके उपर गुमाया फिर आया और उसके बाद जह है वो आप अपने face के उपर जह है वो back and forth sweeping motions के अंदर ऐसे paint करते हैं इस तरह से जह है वो आप foundation जह है वो चेहरे के उपर apply कर लेंगे similarly वो कहते हैं कि जिसा से foundation apply की जा सकती है उसी तरह से powder भी apply किया जा सकते हैं और bronzer को लगाने के लिए side edges जो है वो brush के आप इस्तिमाल करेंगे along the hollow of the cheeks जहां पर आप अपना bronzer जो है वो apply करना चाहा रहे हैं और देखने में काफी खुब सूरा थे और इस पर हैं और हैंडल इसका बड़ा प्यारा है ब्रस्स इसके बड़े आला हैं soft है very densely packed और यह जो है इस चोटे चोटे ऐसे tiny bumps जो हैं वो बने हुए है इस brush के अंदर ही है